उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाओं के प्रथम चरण में चार मैं को मुरादाबार में हुए मतदान के दोरान कॉंग्रेस के मेर पत के उम्मीदवार हाजी रिजवान कुरेशी ने जिला प्रिशाशन पर कई गंभीर आरोप लगाये थे वहीं 13 मैं को भी मंटी परिसर नोगी मतगरना के बाद कॉंग्रेस के मेर पत के हारे उम्मीदवार हाजी रिजवान कुरेशी ने मीरिया से बात करते हुए मुरादाबाद के एस्पिसिटी अकलेश सिंग भदौरिया सहीद अपर जिलादिकारी का तंजिया अंदाज में धन् अब निर्वाचित मेर विनोदगरवाल की होने वाली शपत को रोकने के लिए कोट की शरण ली है उन्होंने चनपर नियाधीश की कोट में वाद दायर करते हुए रिटर्निंग आफिसर समेथ 11 मेर पत के निर्दलिये और राजनितिक पार्टियों के उमीदवारों को पार और वो कोट से अनुरोध करेंगे कि 13 मेर दाबार में मत करना को दोबारा कराएं कॉंगरस नेता ने आरोप लगाये कि जिला प्रिशाशन ने भाच्पा के कारे करता बनकर मत करना कराई है जिला प्रिशाशन ने 16 राउंड की मत करना के बार भी यह नहीं बताया कि किस आप नहीं मिला तो वह हाई कोट जाएंगे और वहां से भी इंसाफ नहीं मिला तो वह सुप्रीम कोट जाएंगे यह मद्दान से लेकर के और मद्गर्णा तक जो प्रिशाशन के लोगों ने बूतों पर अपने आपको भारती जन्ता पार्टी के एजेंट के रूप में दिखाते हुए काम किया और मद्गर्णा में जोहां ली हमरे साथ की गई सारा शेयर जानता है आप खुद लोगों मवजूद थे उसको ले करके हम नियाए पालिका की स्वरण में आए हैं और हमें नियाए पालिका पर पूरा भरोसा है हमें नियाए मिलेगा अगर यहां से नियाए नहीं मिला तो ह रोखो जब तक हमारी यह एलेक्शन प्रिटिशन फाइनल डिस्पोर्ज ना हो तब तक शपत पर रोग लगाई जाए इस्टे करा जाए अधिकारी उने खुद को भारती जंता पार्टी के कारेकरता के रूप में प्रेश किया जंता के सांदें मदगर्ना में भी शोल वे राउंड के बाद में पर सुनों ने जैसे उनकी मर्जिकरी वैसे किया आल्टा पर्टी करके अधिया गया जोब के अंधर ने क्या बताया कि शोला राउंड तक इंती चली जो तरीका है गिंती का शोला राउंड के बाद में 22 राउंड कब गिन लिए गए ना वहां बैठे आजेंटों को पता लगा ना हमें पता लगा सोला राउंड के बाद हम से ना हमारे अजेंटों से लिए गए ना हम से साइन लिए गए तक श्याद एकात किसी पर हमें इफ्राज तो हमने साइन नहीं करा वागी सोला राउंड तक हमने सब श्यूंड किये